Good morning student, ECL SEPHALI private ITI के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप लोगों का स्वागत है। मैं Mukesh Sahu, ECL SEPHALI private ITI electronic mechanic instructor. आज हम लोग Basic Electrical के कुछ MCQ क्वेश्चन देखेंगे। तो आइए इस यूनिट का शुरुआत करने से सबसे पहला क्वेश्चन हम लोग आते हैं। तो पहला क्वेश्चन है आप लोगों का, electrical conductivity, electrical conductivity of gold is, कि सोने की विद्युत चालकता कि-, कितनी होती है। तो हम लोग जानते हैं कि सोने की विद्युत चालकता कितनी होती है। तो सोने की जो विद्युत चालकता होती है वो हम लोगों की sixty seven, sixty seven percent होती है। सबसे ज़्यादा जो हम लोगों का चालकता होता है वो चांदी का होता है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोग देखेंगे तो ये चीज़ आप लोगों को ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the stationary electric, electric charge. तो स्टेशनरी इलेक्ट्रिक चार्ज को हम लोग क्या कहते हैं? तो उसको हम लोग स्टैटिक चार्ज कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का कि what is the unit of electrical, electric charge. तो इलेक्ट्रिक चार्ज का मा-, मात्रक क्या होता है, इकाई क्या होता है? तो हम लोग जानते हैं इलेक्ट्रिक चार्ज का मात्रक क्या होता है, कूलाम्ब होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि which material contains eight electron in valence layer. तो हम लोग जानते हैं कि वैलेंस लेयर किसको, जो सबसे बाहरी कक्षा में इलेक्ट्रॉन होते हैं उसको हम लोग वैलेंस लेयर कहते हैं। तो किसके बाहरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं? तो हम लोग जानते हैं जो इंसुलेटर होता है जिसमें धारा प्रवाहित नहीं होती है, इंसुलेटर जिसको कहा जाता है, उसके बाहरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं। यही पे रहता क्वेश्चन कि किसके कक-, बाहरी कक्षा में चार इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो हम लोग जानते हैं सेमीकंडक्टर। और कंडक्टर में कितने होते हैं, एक या दो, जो कंडक्टर, इंसुलेटर और सेमीकंडक्टर, ये तीन चीज़ें होती हैं। इंसुलेटर जो विद्युत का कुचालक है जिसमें विद्युत धारा प्रवाहित नहीं हो सकती है, कंडक्टर है जिसमें विद्युत धारा सुगमता से प्रवाहित हो सकती है, और तीसरा आता है आप लोगों का सेमीकंडक्टर। ये ना तो इंसुलेटर है ना कंडक्टर, ना इसमें विद्युत धारा का फ्लो होता है और ना ही ये इंसुलेटर की तरह काम करता है। तो इसमें, इसको हम लोग अर्धचालक के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि which material use to electrical insulator, कि इंसुलेटर के रूप में हम लोग ये ऑप्शन दिया हुआ है, इसमें से पहचानना है कि इंसुलेटर के रूप में हम लोग किसका प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पे एक ऑप्शन है पोर्सिलेन, तो पोर्सिलेन का प्रयोग हम लोग इंसुलेटर के रूप में करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का कि how the single strand wire is called, मतलब सिंगल स्ट्रैंड वायर को हम लोगों को क्या कहा जाता है। तो हम लोग जानते हैं सिंगल स्ट्रैंड वायर क्या कहा जाता है, हुकअप वायर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का कि what is the purpose of covering provide over the electrical conductor. जो वायर रहता है उसको हम लोग कवर क्यों करते हैं, उस पर, उसके ऊपर इंसुलेटर लगा हुआ रहता है, तो वो किस लिए यूज किया जाता है। तो ये आप लोगों का मौसम के खिलाफ संरक्षण के लिए, प्रोटेक्शन अगेंस्ट वेदर के लिए लगाया जाता है। ऑप्शन के हिसाब से ये आंसर होगा, प्रोटेक्शन अगेंस्ट Protection against weather. Next question हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which core are used in intermediate frequency transformer. तो इंटरमीडिएट फ्रिक्वेंसी ट्रांसफार्मर में हम लोगों का किस प्रकार का कोर का यूज किया जाता है, तो बताइए आप लोग क्या होगा। तो इसका आंसर होगा फेराइट, फेराइट कोर का यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि विच मटेरियल कंडक्ट्स इलेक्ट्रिसिटी। तो बताइए इसमें से कौन सा है जिसमें इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करेगा। तो यहाँ पे ऑप्शन है कॉपर, ऑप्शन के हिसाब से यहाँ पे आंसर देना होगा, तो कॉपर इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि how many electro electrons are content in coulomb of electric charge. तो एक कुलाम में हम लोगों का कितना इलेक्ट्रॉन होता है, तो हम लोग जानते हैं कि एक इलेक्ट्रॉन में कितना होता है, तो six point two five into ten to the power eighteen electrons होते हैं। Ten to the power eighteen हो जाएगा यहाँ पे, ten to the power eighteen electrons होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं what is the percentage of conductivity of electrical current in silver. तो यहाँ पे पूछा है जो चांदी होता है सिल्वर, उसकी करंट कंडक्टिविटी कितनी होती है, कितना परसेंट उसमें करंट का कंडक्टिविटी होता है। तो हम लोग जानते हैं सबसे ज़्यादा हम लोगों का चालकता किसका होता है, चांदी का, चांदी का सबसे ज़्यादा, तो ये हंड्रेड परसेंट हो जाएगी। पहले इससे पहले भी एक क्वेश्चन देखे थे और आगे भी और सारे बहुत सारे क्वेश्चन आएंगे। तो हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का what is the percentage of conductivity of electric current in aluminium. की एल्यूमिनियम का हम लोगों का करंट कंडक्टिविटी कितना परसेंट होता है, सबसे ज़्यादा होता है चांदी का। अब देखते हैं हम लोग एल्युमिनियम, तो एल्युमिनियम का हम लोगों का हो जाता है फिफ्टी सिक्स परसेंट होता है, यहाँ fifty six point fifty six दिया हुआ है, तो ये हो जाएगा हम लोगों का फिफ्टी सिक्स परसेंट। तो ये आप लोग याद रखिएगा कि फिफ्टी सिक्स परसेंट हम लोगों का क्या होता है, कंडक्टिविटी होता है एल्युमिनियम का। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि how the movement of electron through a conductor in a particular direction is called. कि एक डायरेक्शन में हम लोगों का करंट फ्लो होगा किसी विशेष दिशा में, चालक से इलेक्ट्रॉन की चाल को क्या कहा जाता है, तो हम लोग जानते हैं उसको क्या कहते हैं, इलेक्ट्रिक करंट कहा जाता है। Flow of electron that is electric current, तो ये हम लोगों का हो जाएगा इलेक्ट्रिक करंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का which metal has very good conductivity to the electric current. तो हम लोग जानते हैं कि सबसे अच्छा हम लोग विद्युत धारक चालक के रूप में किसका प्रयोग करते हैं, तो यहाँ पे हो जाएगा हम लोगों का चांदी, सिल्वर का हम लोग सबसे ज़्यादा प्रयोग करते हैं। कंडक्टिविटी सबसे ज़्यादा हाई किसका होता है, तो सिल्वर का होता है, लेकिन ये महंगा होने के कारण हम लोग इसका प्रयोग नहीं करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, ये क्वेश्चन हम लोगों का देख चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि what is the percentage of conductivity of electrical current in copper. कि तांबा में विद्युत की चालक क्या होता है, सबसे ज़्यादा हम लोग जो प्रयोग करते हैं वो तांबा का प्रयोग करते हैं। तो तांबा का जो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी होता है वो कितना परसेंट होता है, तो इसका परसेंटेज हम लोगों का होता है नाइन्टी फोर परसेंट। चांदी के बाद सबसे ज़्यादा होता है तो ये नाइन्टी फोर परसेंट होता है।
तो ये आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का कि how many gauge number in S W G change to double the cross sectional area of the conductor. कि कोई भी हम लोग एस डब्ल्यू जी मतलब क्या हुआ कि स्टैंडर्ड वायर गेज, जिससे हम लोगों को क्या होता है वायर का डायमीटर मापते हैं कि वो कितने स्टैंडर्ड वायर गेज का है। तो इसमें पूछा है कि स्टैंडर्ड वायर का गेज का डबल कब माप होगा कि कितने आगे जाएंगे, तो इसका हो जाता है थ्री गेज साइज अगर हम लोग घटाएंगे तो वो दुगुना हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि what are the functional properties of insulation material. तो इंसुलेशन मटेरियल की इंसुलेशन मटेरियल का मूलभूत गुण क्या है, कि उसका गुण क्या होता है, तो बताइए यहाँ आंसर देख के आप लोग बताइए। तो इसका हो जाता है कि इंसुलेशन का रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा होता है और इसमें डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ भी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि what is the shape of standard wire gauge. तो वही फिर से क्वेश्चन आया एस डब्ल्यू जी से, तो इसका फुल फॉर्म भी आप लोग याद रखिएगा एस डब्ल्यू जी। तो एस डब्ल्यू जी का फुल फॉर्म होता है स्टैंडर्ड वायर गेज। तो उसका शेप कैसा होता है, तो हम लोग जानते हैं स्टैंडर्ड वायर जब हम लोग प्रैक्टिकल कर रहे हैं तो उस टाइप में आप लोग देखेंगे स्टैंडर्ड वायर गेज का आकार कैसा होता है। तो इसका आकार हम लोगों को क्या होता है कि सर्कुलर, ये गोल होता है, सर्कुलर मेटल डिस्क होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि which electrical quantity is directly proportional to the current carrying capacity of conductor. कि इसमें कंडक्टर का वर्तमान वहन क्षमता के लिए कौन सी विद्युत मात्रा सीधे अनुपातिक होती है, मतलब करंट का डायरेक्टली प्रोपोर्शनल कौन सा होता है। तो यहाँ ऑप्शन देके आप लोगों को आंसर देना है, तो इसका आंसर हो जाएगा कंडक्टर का डायमीटर, जो होता है हम लोगों का डायरेक्ट प्रोपोर्शनल काम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का कि which formula is use to find the conductance. तो हम लोग जानते हैं कंडक्टेंस क्या होता है, ये रेजिस्टेंस का उल्टा होता है। तो रेजिस्टेंस का उल्टा, तो रेजिस्टेंस हम लोग का फॉर्मूला आप लोग जानते हैं V equal to I R. उसी प्रकार से अगर कंडक्टिविटी का निकालेंगे तो हम लोगों का आंसर हो जाएगा आई बाई we. तो कंडक्टेंस का फॉर्मूला क्या हो जाएगा I by V. Next question हम लोग देखते हैं कि which metal has very good conductivity of electric current. तो ये क्वेश्चन हम लोग देख चुके कि सबसे ज़्यादा हम लोग चालकता किसका होता है, तो चांदी का होता है। ये आप लोग याद रखिए कि सबसे ज़्यादा चांदी का होता है, लेकिन हम लोग इसका प्रयोग क्यों नहीं करते हैं, क्योंकि ये बहुत महंगा होता है। और इस, इसके से कम होता है चालकता वो हम लोगों का तांबा का, जो हम लोग सबसे ज़्यादा प्रयोग करते हैं कॉपर का। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, how the insulation coating stay without damage even the bending of wire. तार को झुकने पर भी इंसुलेशन कोटिंग बिना नुकसान के कैसे रह, जैसे आप लोग वायर देखे हैं उसमें कोटिंग क्या होता है वो झुक जाता है फिर भी उस पर कोई नुकसान नहीं होता है, तो क्यों क्यों होता है वो, तो इसका आंसर हो जाएगा आप लोगों का due to electric Due to elastic property of insulation. क्यों? क्योंकि वो लोचदार होता है, इंसुलेशन जो होता है वो घूमने वाला होता है, उस पर कोई डिपेंड नहीं करता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि what is the name of motion of charge particle in any medium. किसी भी माध्यम में आश्रित कणों की गति को क्या कहते हैं? तो हम लोग जानते हैं कि कोई भी कणों की गति हम लोगों को क्या कहलाती है? तो करेंट कहलाती है। ये आप लोग याद रखिएगा, क्या होता है? करेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि which electrical parameter is measure by the megger. तो मेगर यहाँ पे एक इंस्ट्रूमेंट है, तो मेगर से हम लोग क्या करते हैं कि हाई रेजिस्टेंस को मापा जाता है। तो जो मेगर प्रयोग होगा वो किसके लिए यूज होगा? तो इंसुलेशन रेजिस्टेंस के लिए। जहाँ पे भी हाई रेजिस्टेंस का नाम आएगा वहाँ पे हम लोग मेगर का यूज करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, how the insulator are called, कि इंसुलेटर को हम लोग क्या कहेंगे? तो इंसुलेटर को हम लोग डाइलेक्ट्रिक मटेरियल भी कहा जाता है। तो ये चीज़ आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि which tool is use to measure the size of wire, कि वायर के साइज को मापने के लिए हम लोग किसका प्रयोग करते हैं? तो अभी कुछ देर पहले देखे थे स्टैंडर्ड वायर गेज। आज के इस सेशन में इतना ही, नेक्स्ट सेशन में हम लोग अगले MCQ देखेंगे। Thank you so much.